समाजवादी पार्टी के वरिष्ट निता और समाजवादी पार्टी के सरकार में मंत्री रहे श्वाहिद मंजूर अखिलेश व्यादव से मुलाकात करके निकले और इसके बाद उसे जब खास बाच्वित की कई हमारे संबादा अभिशेक से में इस दोरान उनका क्या कुछ कहना था सुनिया समाजवादी पार्टी कारेले में मुलाकात करने राष्ट्रेट देक एकलेश आदो से शाहिद मंजूर साब पहुंचे थे जिस तरह से घमासान चल रहा है रुची वीरा के समर्थक पहुंच गया है कलेक्ट्रेट बताया जा रहा है इधर से हैस्टी हैसंस आपको चनाव लड़ानी की बात हो रही है यह अंद्रूनिक हीस्ता नुकसान नहीं होगा इससे लोक्स वाचनाव में जिस पार्टी मजबूत होती है जनाधार होता है उसमें टिकेट मांगने वालों की तादाद भी ज्यादे होती है तो आपको लगता है कि टिकेट मांगना और पार्टी भी तो कोई बात तैय करती है तो क्या पार्टी लाइन से अलग हटके अलाइदा हटके भी कोई आजम साहब नाम लिया था रुची वीरा जी का अब रुची वीरा जी क्या मान ने रही हैं पार्टी लाइन से अलग हटकर वहां जिला एक आईयों ने भी विरोत करना शुरू कर दिया है क्या मुरादाबाद की रहा कठेन हो जाएगी इसके समय जादी पार्टी लिए इस व बात से आप इस बात का मतलब बिल्कुल समझ सकते हैं आप कि उनके कहने का मतलब बिल्कुल साफ था कि पार्टी में अंद्रूनी तोर पर जो घमासान मचा है उसकी वजह टिकेट आर थी हैं लोग पार्टी लाइन से अलग हटकर भी टिकेट मांगने के लिए नॉमिनेशन फॉर्म खरीदने तक पहुंच रहे हैं देखना होगा समाजवादी पार्टी में मचे मुरादाबाद और रामपूर की सीट को लेकर इस घमासान का अंत आखिर कितनी देर में होता है क्या मैं अर्शत के साथ अभिशेक सिंग इंडिया निउस लखना हुग